नमस्कार, cotton complex morning podcast में आपका स्वागत है, आज 13 अगस्त, कल के session में पूरे cotton complex के अंदर हमने इक अच्छी stability आती भी देखी, जहां हमने international cotton prices में एक थोड़ा बहुत pullback देखा नीचे की तरफ बड़ वापस recover होकर इस वग करीबं 62.67 करीप rate कर रहा है, उसी को दिखते वे आज domestic market में cotton भी साइड वे टूप जो एकल के session में हमने 16,400 के बिल्कुल नीचे cross होते वे देखा है, जो कहिना कई संकेत देता है कि lower level से बार बार में पाई आती भी दिखाई देगी, वहीं अगर कपास की बात करें, कपास में भी हमने 22% की तेजी आते वे देखी, पाईजर हजार के करीब जाता हुआ दिखाई दे रहा है, जी जंग से माराष्टा में एक अलर्ट जारी हुआ है, कि pink ball warm का infection है, वो increase हो रहा है day by day माराष्टा के अंदर, ये कहिना कहीं cotton और कपास दोनों को ही support करेगा, demand है थोड़ा बहुत अभी भी नरम है, जी जंग से lockdown जो हुआ था, अब उभरना थोड़ा सा साइडवे ही है, जोड़ा आगे जाके उभरेगा जुरूर, जो हमें रखता है मार्केट में तेजी है, वो pink ball warm का जो concerns है माराष्टा में, उसके चलते प्राइजस में तेजी आ सकती है, महीं cotton seed oil cake की बात करें, तो मार्केट 870 से 1930 के बीच में ही trade क करता हुआ दिखाई दे रहा है, कल fresh buying जरूर बनी, बढ़ ज्यान रखे हमें समल के काम करना है, 870 का level तोड़ने पर हम 800-820 का level फिर से देख पाएंगे, otherwise 830 के ओपर जब तक closing नहीं देता है, तब तक आप तोड़ा बचके रही है, because higher side पर एक profit booking due जरूर है, टेक्निक इक range में ही अभी भी trade कर रहा है, unless and until 16800 का level नहीं तोड़ता है, prices ये बड़े दायल में ही trade करते लिए दिखाई देगे, वहीं अगर cotton seed oil cake की बात करें, तो मार्केट को 1920-1930 का important register zone है, जब तक ये range के भार में ही निकलता है, possibility कि 1870 का level अगर तोड़ देता है, तो आप्रा सो क issue पर hold करना काफी important है, अगर ये level थोड़ता है, तो ही अम धीजी कर पाएंगे, अधिक जनकारी के लिए आप हमारा YouTube चैनल सस्क्राइब कीजिए, इस चैनल में हम आप तक commodity के update लाते रहेंगे, धन्यवाद,